Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो नई वैकेंसी निकली है government of India ministry of railway में, जिसमें कि रेलवे में नई वैकेंसी जो आपकी Sanitary Inspector की निकाली है, जिसमें कि आप लोग आवेदन कर सकते हैं। कितनी पोस्टें हैं, क्या Syllabus है, क्या एग्ज़ाम पैटर्न है, किस तरीके से आपको इसमें प्रिपरेशन करनी चाहिए और क्वालिफिकेशन क्या दी गई है इस बार, तो सभी के बारे में बात करेंगे। तो पैरामेडिकल स्टाफ की ये वैकेंसी रहेगी जो कि रेलवे बोर्ड द्वारा निकाली गई है। तो ये जो वैकेंसी रहेगी यहाँ पर आप देख सकते हैं health and malaria inspector grade three की वैकेंसी रहेगी और इसमें जो आपकी सैलरी रहेगी स्टार्टिंग वो पैंतीस हज़ार चार सौ जो है आपकी सैलरी रहेगी। इसके साथ ही अगर आप यहाँ पे देखें जो लेवल है वो लेवल सिक्स की पोस्ट है, तो काफ़ी अच्छी पोस्ट आपको दिखेगी, मतलब लेवल छः की पोस्ट है। इसमें जो एज है अट्ठारह से छत्तीस साल तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टें भी काफ़ी अच्छी हैं, एक सौ छब्बीस पोस्ट आपको इसमें दिखेंगी और कंपटीशन इसमें काफ़ी कम होता है, आप सभी को पता है। इससे पहले जो है आपकी DSSSB में वैकेंसी निकली थी और एम्स में तो निकलते रहती है। जो भी हमसे पहले से जुड़े हैं उन सभी को पता होगा कि हम आपको अपडेट करते रहते हैं। अगर आप चैनल में नई हैं, चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो अभी हम जो बात कर रहे हैं हॉस्पिटल जो आपका हेल्थ एंड मलेरिया इंस्पेक्टर की ग्रेड थ्री की पोस्ट है, तो इसके लिए तो टोटल पोस्टें हैं आपकी एक सौ छब्बीस। तो सीधे देख लेते हैं क्या नोटिफिकेशन है, किस तरीके के Previous questions पूछे गए हैं, अप्लाई क्या करना है, एग्ज़ाम कब होगा, सभी के बारे में आपको हम जानकारी देंगे। तो वीडियो को आप लोग जो है पूरा एंड तक ज़रूर देखें, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपकी एज काउंट होगी वो मिनिमम अट्ठारह साल, मैक्सिमम जो है आपकी छत्तीस साल तक आपकी एज रहेगी। फॉर्म कौन-कौन भर सकता है, ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इसके फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। एज जो आपकी काउंट होगी वो एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस से होगी, मिनिमम अठारह होनी चाहिए, मैक्सिमम आपकी जो है छत्तीस साल तक की एज जो है इसमें मानी जाएगी। और तीन साल की जो है इसमें एक्स्ट्रा छूट मिली है, कोविड नाइन्टीन जो हुआ था उस कारण से तीन साल का जो है इसमें आयु में छूट जो है दी गई है। तो एस सी एस टी को एक्स्ट्रा जो है पाँच साल की छूट और मिलेगी, ओ बी सी को जो है तीन साल की छूट इसमें मिलेगी, ठीक है। जनरल वालों के लिए जो है छत्तीस साल इसमें आप अप्लाई कर पाएंगे। तो ये सभी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिलेंगी। फॉर्म फीस जो है वो पाँच सौ रुपये है ओपन कैटेगरी के लिए, अदर कैटेगरी जो रहेंगी रिजर्वेशन वाली जिनके लिए ढाई सौ रुपये की जो है फॉर्म फीस रहेगी। और एक और चीज़, अगर आप एग्ज़ाम देने जाते हैं जिसमें कि आपको चार सौ रुपये वापस हो जाएगी, और जो आपके एस सी एस टी के कैंडिडेट्स हैं, ओ बी सी के कैंडिडेट्स हैं, तो उनकी ढाई सौ रुपये की जो है फॉर्म फीस वापस हो जाएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके साथ ही मोड ऑफ एग्जामिनेशन आपने देख लिया किस तरीके से रहेगा। तो ये एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा, सीबीटी मोड में एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो अब हम सीधे Syllabus वगैरह देखते हैं, क्या Syllabus इस बार दिया गया है, रिजर्वेशन किस तरीके से रहेगा, और फॉर्म आपको किस तरीके से अप्लाई करना होगा। तो सबसे पहले तो एग्ज़ाम पैटर्न देख लेते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम पैटर्न से ही आप लोग अपनी तैयारी शुरू कर देंगे। तो यहाँ पे सीबीटी मोड ऑनलाइन एग्ज़ाम रहेगा, इसमें टोटल क्वेश्चन कितने रहेंगे, हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे और जो टाइम मिलेगा वो नब्बे मिनट का जो है इसमें आपको समय मिलेगा। तो नब्बे मिनट में आपको सौ प्रश्नों को हल करना होगा। क्वेश्चन जो रहेंगे वो सत्तर क्वेश्चन आपको आपके सब्जेक्ट से संबंधित रहेंगे। हेल्थ इंस्पेक्टर जो रहेगा आपका सैनिटरी इंस्पेक्टर उससे संबंधित, और दस क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस, दस क्वेश्चन आपका अर्थमेटिक प्रिंसिपल जो आपके रहते हैं अर्थमेटिक के, और इसके साथ ही दस आपके इंटेलिजेंस के, दस रीजनिंग के और दस क्वेश्चन जनरल साइंस के। तो कुल मिला के जो है तीस मार्क्स का आपका जनरल जीके जीएस रीजनिंग आ जाएगा और सत्तर क्वेश्चन जो है आपके सब्जेक्टिव रहेंगे। तो उसमें भी हम बात करेंगे किस तरीके से आपको अपनी तैयारी करनी चाहिए और क्या Syllabus के हिसाब से आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए। इसका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर अगर आपको चाहिए रेलवे का, RRB का, जिसमें कि आपको सारे Notes, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर और Mock test प्रोवाइड कराए जाएंगे, जिसमें कि आप लोग हमसे भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो है लिंक प्रोवाइड कराया जाएगा जिसमें कि आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा, इस व्हाट्सअप नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं कि आप जो है इसकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं, जिसमें कि हम आपको इसके स्टडी मटेरियल, Notes और Syllabus के अकॉर्डिंग जो आपके Previous year question पेपर रहते हैं, जितने भी ऑल इंडिया एग्ज़ाम हुए हैं आपके health sanitary inspector के, वो सभी Previous year question पेपर आपको उपलब्ध कराएंगे। हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको मिल जाएंगे। तो इसके लिए आपको इस नंबर पे हमें व्हाट्सअप करना होगा। जो फीस रहेगी Course की, मतलब जो आप प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके लिए एप्लीकेशन फ़ीस जो रहेगी वो सिर्फ दो सौ निन्यानबे की फ़ीस रहेगी, जिसमें कि आपको एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, वहाँ पे जाके आप लोग तैयारी कर सकते हैं। इसके साथ ही हम आगे देखें किस तरीके से रहेगा, कौन-कौन से टॉपिक आपको देखने हैं उस पर भी बात करेंगे। और इसमें आपको नेगेटिव मार्किंग भी ज़ीरो पॉइंट जो आपका एक बट्टे तीन की नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे हो गया। इसके साथ ही और चीज़ों पर अगर हम बात करें कि क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, तो क्वालिफिकेशन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, सभी पैरामेडिकल वैकेंसीज़ की क्वालिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो मिनिमम क्वालिफिकेशन जो आपकी रहनी चाहिए वो बीएससी होनी चाहिए, जैसे कि केमिस्ट्री से हो सकता है। ऑप्शनल सब्जेक्ट में आपका क्या हो सकता है, बैचुल जो आपका chemistry under the course plus. तो यहाँ पे इस बार जो है इन लोगों ने क्या करा है कि बीएससी दी है। और साल क्या होता था, सिर्फ ट्वेल्थ पास और डिप्लोमा health sanitary inspector का। तो यहाँ पे थोड़ा आप लोगों को देखना है, जिसके पास भी बीएससी जिसने करी है एज ए मेन सब्जेक्ट, मतलब मेन सब्जेक्ट का कहने का मतलब है अगर आपकी बीएससी तीन साल की है तो तीनों साल में आपका केमिस्ट्री होना ज़रूरी रहेगा। इसके बाद आपका क्या होना चाहिए, और साथ में जो आपका डिप्लोमा होना चाहिए हेल्थ इंस्पेक्टर में, ठीक है। हेल्थ सैनिटरी में भी हो सकता है या फिर हेल्थ इंस्पेक्टर में भी हो सकता है, ठीक है। तो दो में से एक चीज़ होनी चाहिए। देखिए, तो दो कंडीशन होती हैं, देख लीजिए अच्छे से आप लोग देख लें, काफ़ी लोगों को डाउट होता है, फिर आप लोग कमेंट करते हैं। पहले तो आपके पास बीएससी होनी चाहिए केमिस्ट्री से और optional subject in any branch of chemistry, अगर आपके ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक फिजिकल केमिस्ट्री है तो तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ में एक साल का अनुभव, मतलब एक साल का डिप्लोमा किस में होना चाहिए, हेल्थ सैनिटरी इंस्पेक्टर में, ठीक है। तो ये हो गया। अगर आपके पास ये नहीं है तो सेकंड कंडीशन जो आपकी रहेगी, एक साल का जो आपका एनटीवी करवाता है नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट, जो कि health sanitary inspector award by national council for, ठीक है, vocational training ministry of labour and employment, तो वो अगर आपके पास है, जिसको कि कहते हैं हम एनवीटी, ठीक है, एल एनवीटीएल जो आपका रहता है, तो वो अगर आपके पास है तो तब भी आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका एक ईयर का जो है नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो दो चीज़ें हैं, मतलब पहली कंडीशन तो आपके पास बीएससी होनी चाहिए, दूसरी कंडीशन जो आपकी रहेगी वो ए और बी, ठीक है। ए में क्या रहेगा आपका, एक साल का डिप्लोमा, जो कि diploma in health and sanitary होना चाहिए, या फिर वो नहीं है तो एक साल का क्या होना चाहिए, सर्टिफिकेट जो आपका रहेगा सैनिटरी इंस्पेक्टर का। तो दो में से एक चीज़ें आपकी होनी चाहिए, या तो डिप्लोमा होना चाहिए या फिर आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। एक्सपीरियंस वगैरह इसमें जो है नहीं मांगा गया है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इसमें लगा सकते हैं, अगर नहीं है तो मैंडेटरी नहीं रहेगा। वैसे अगर आपके पास है तो आप ज़रूर से इसका एक्सपीरियंस लगाएं। तो अब हम देख लेते हैं कि क्या Previous year question paper जो है इसमें रहते हैं, किस तरीके से आपको अपनी तैयारी को करना चाहिए। अगर Previous year question paper देखें, रेलवे में जो वैकेंसी रही थी 2019 में, जो कि health and malaria inspector grade की रही थी, तो इसमें जो क्वेश्चन आपके रहेंगे, इसमें आपको जनरल क्वेश्चन तो दिखेंगे ही। तो यहाँ पर आप लोग जनरल क्वेश्चन देख सकते हैं कि कैसे क्वेश्चंस जो हैं पूछे गए थे। तो ये सभी क्वेश्चन आपको यहाँ पे जनरल के दिखेंगे। सैनिटरी से क्वेश्चन, फूड सैनिटरी के क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको सारे क्वेश्चंस दिखेंगे। तो ये जो है ऑफिशियल Syllabus, मतलब official previous year question paper आप लोग देख रहे हैं कि कैसे क्वेश्चन जो है पूछे गए थे। तो इसके साथ ही अगर आप ऑल जितने भी अभी तक एग्जाम हुए हैं सैनिटरी इंस्पेक्टर के, सभी के Previous year question paper चाहते हैं, Notes अगर आप चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप करें, जिसमें कि हम आपको सारे Notes और previous year question paper PDF format में जो है प्रोवाइड कराएंगे। अगर आप हिंदी मीडियम के हैं तो हिंदी मीडियम में भी आपको जो है ये सारी चीज़ें अवेलेबल कराई जाएंगी, जिसके लिए कि आपको जो है हमें टेलीग्राम में ज्वाइन करना है। इसके साथ ही व्हाट्सअप में आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करें। सिर्फ आपको व्हाट्सअप में मैसेज करना है, आप लोग कॉल ना करें, सिर्फ व्हाट्सएप में हाई करके मैसेज लिख दें, उसका आप जो हमारी टीम है वो आपको रिप्लाई करेगी और जितना भी स्टडी मटेरियल है उसके बारे में आपको अपडेट करेगी। तो Course का जो है लिंक आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। उसके लिए आपकी जो फ़ीस रहेगी वो सिर्फ और सिर्फ नॉमिनल फ़ीस, मतलब काफ़ी कम फ़ीस, मतलब एक बार आपको फ़ी पे करनी है, जो कि आपका जब तक एग्ज़ाम नहीं होता तब तक आपको प्रिपरेशन कराई जाएगी, जो कि टू डबल नाइन जो है फ़ीस आपको रहेगी। ठीक है, तो ये फ़ीस आपकी रहने वाली है और इसमें आपको सभी चीज़ों की गाइडेंस प्रोवाइड कराई जाएंगी। तो टोटल क्वेश्चन की बात करें, कितने क्वेश्चन इसमें रहेंगे, तो टोटल इसमें हंड्रेड क्वेश्चन आपको मिलेंगे, जिसमें कि सेवेंटी क्वेश्चन तो आपके क्या होंगे, जनरल सन सेवेंटी क्वेश्चन आपके सब्जेक्टिव होंगे और थर्टी क्वेश्चन आपके जनरल क्वेश्चन होंगे। तो ये जो क्वेश्चन है वो आपके किसके हैं, आपके health and malaria inspector post के रहेंगे। ठीक है, तो इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, हमारे बैच को जो है आप लोग ज्वाइन कर पाएंगे, जिसमें कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। फॉर्म भरना जो स्टार्ट हो रहे हैं वो सत्रह अगस्त से हैं और लास्ट डेट जो आपकी रहेगी वो उन्नीस सितंबर तक आप इसके फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।